अस्सलाम वालेकुम जी, इस लेसन में हम मज़ीद यूएक्स को एक्सप्लोर करते हैं। सो, यहाँ पे हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करेंगे। The first one is that what makes a great user experience and the second one is why does UX matters. ठीक है, तो ग्रेट user experience के अंदर चार चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। The first one is the value. ये चीज़ें आपको सामने नज़र आ रही हैं कि वैल्यू का क्या मतलब है। तो इनको थोड़ा सा यहाँ पे फ़ोटोशॉप में कुछ एग्जांपल्स के थ्रू डिस्कस करते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास एक केस स्टडी है कि आप एक वेबसाइट पे गए, आपने वहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया और आप उस अकाउंट क्रिएट करने के बाद अपनी ईमेल को अपडेट करना चाहते हैं, अपनी ईमेल को चेंज करना चाहते हैं। जैसा कि हम एक सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं कि आप फेसबुक के यूज़र हैं और आप फेसबुक के ऊपर अपनी ईमेल को अपडेट करना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप डिफरेंट मेथड्स हो सकते हैं। अब इंफॉर्मेशन जो हम जो फर्स्ट वन है that is the value, is it useful. तो यहाँ पे फेसबुक के ऊपर ईमेल कैसे चेंज किया जाता है, इसके लिए फेसबुक ने कुछ एफ ए क्यूज़ प्लेस कर दिए अपनी वेबसाइट के ऊपर। ठीक है, the frequent frequently asked questions, और इन्हीं क्वेश्चंस के अंदर कुछ क्वेश्चंस रिलेटेड थे कि ईमेल किस तरह से अपडेट किया जा सकता है। ठीक है जी, और इसके अलावा उन्होंने कुछ वीडियो ट्यूटोरियल्स बना के भी रखे हुए थे, कुछ आर्टिकल्स भी रखे हुए थे। तो ये सारे इंडिकेट कर रहे थे कि that how to update an email. तो जब इनको पढ़ा गया तो it they were very useful कि अब हमें पता चल गया कि फेसबुक के ऊपर ईमेल कैसे अपडेट किया जाता है। ठीक है, so this information was very useful. इसके बाद हम नेक्स्ट पे आते हैं कि यूज़फुल की तो हमें समझ आ गई, हमने इन्फॉर्मेशन तो वहाँ से रीड कर ली, लेकिन क्या ईमेल चेंज करना आसान था? तो usability, how is it easy to use. तो यहाँ पे भी उसी केस को देख लेते हैं कि जब हम यूज़ेबिलिटी की बात करते हैं तो यूज़ेबिलिटी के अंदर जब हम ईमेल चेंज करने गए तो वहाँ पे हमें पता चला कि ईमेल चेंज करने के लिए there are 11 steps. 11 steps के बाद you would be able to change your email. So it was not easy. Second method ये था कि आप customer support, Facebook customer support को कांटेक्ट करें और मैनुअली उनसे कहें कि मेरा जो ईमेल है मैं उसको अपडेट करना चाहता हूँ, तो customer support will help you in updating the email. So this is not also an easy step. ठीक है जी, अब ईजी स्टेप क्या हो सकता था? ईजी स्टेप ये हो सकता था कि हम एक से दो क्लिक्स करते और हम अपना ईमेल अपडेट कर सकते हैं, या कोई और मेथड इंडिकेट किया जाता ईमेल अपडेट करने के लिए। सो, अगर यहाँ पे यूजेबिलिटी की बात की जाए तो यहाँ पे usability that is not good.
ठीक है। और अगर हम यहाँ पे यूजिबिलिटी की बात करें, सो इन्फॉर्मेशन तो बहुत यूज़फुल थी, लेकिन अगर इन्फॉर्मेशन ये वाली होती कि एक से दो क्लिक्स में आप कैसे अपना ईमेल अपडेट कर सकते हैं, तो उसकी यूजिबिलिटी भी बहुत अच्छी थी, it was very easy to use. लेकिन अगर इन्फॉर्मेशन ये वाली थी 11 steps and the customer support, तो this was not easy to use, ठीक है। तो आप लोगों ने मेक श्योर करना है कि आप कोई भी प्रोडक्ट डिज़ाइन करते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा ईज़ टू यूज़ होनी चाहिए, यूज़र उस पर आए और he can perform the required task in less time and in effective manner. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए जब भी आप कोई वेबसाइट डिज़ाइन करने जाते हैं। इसके बाद अगली दो चीज़ें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The first one is adaptability. तो आपने बहुत सारी वेबसाइट्स देखी होंगी, बहुत सारी मोबाइल एप्लीकेशंस देखी होंगी जिसके अंदर बार बार वही सिंबल्स, वही आइकॉन्स, वही कन्वेंशंस यूज़ होती हैं जो आप बाकी एप्लीकेशन, बाकी वेबसाइट्स में देखते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि आप उन आइकॉन्स के साथ, उन फंक्शनैलिटी के साथ फेमिलियर होते हैं। जैसा कि आप किसी एप्लीकेशन में जब एक हैमबर्गर मेन्यू देखते हैं तो आपको पता है कि जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ से एक मेन्यू निकलेगा और उसमें मुझे मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगी, ठीक है। तो इसका जो डिज़ाइन है वो तो डिफरेंट हो सकता है, कुछ बिल्कुल स्केयर मेन्यू आइकॉन डिज़ाइन करेंगे, कुछ का राउंडेड होगा, तो शेप्स डिफरेंट हो सकती हैं, लेकिन जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल सेम है। तो जब भी आप इस तरह का जो सिंबल है उसको देखेंगे तो you will get to know कि इससे हम एक मेन्यू ओपन कर सकते हैं और उसमें मल्टीपल ऑप्शंस को एक्सेस कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर हम सेटिंग्स के आइकॉन की बात करें तो आपको एक कुछ इस तरह की शेप मिलती है, ठीक है। सो आपको पता है कि जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें इस एप्लीकेशन की सेटिंग्स मिल सकती हैं, जहां पे हम इसकी नोटिफिकेशन सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं और मज़ीद ऑप्शंस मिल सकती हैं, ठीक है। अगर कोई मोबाइल एप्लीकेशन या कोई वेबसाइट सेटिंग्स को दिखाना चाहती है लेकिन वो एक सिंबल कोई डिफरेंट सा यूज़ कर लेती है, फॉर एग्जांपल एक सिंपल सा सर्कल यूज़ कर लेती है, तो इसको समझना कि जब हम इस पर टैप करेंगे तो हमें सेटिंग्स मिलेंगी, so you are not familiar with this icon, ठीक है। तो कोशिश की जाती है जब भी डिज़ाइंस बनाए जाते हैं कि आपकी वेबसाइट उन्हीं कन्वेंशंस को यूज़ करे, उन्हीं चीज़ों को यूज़ करे जिनसे यूज़र्स ऑलरेडी फेमिलियर हैं, ठीक है। तो आपकी वेबसाइट को, आपकी मोबाइल एप्लीकेशन को अडॉप्ट करना ज़्यादा आसान रहेगा। इसके बाद हम आते हैं डिज़ायरेबिलिटी। तो डिज़ायरेबिलिटी क्या है कि जैसे आप कोई गेम खेलते हैं, ठीक है, तो वो जो गेम है वो कितनी आपके साथ एंगेज्ड रहती है, या कोई एप्लीकेशन या कोई वेबसाइट कितनी एंगेज रहती है, that is very very important. जैसा कि आप कोई गेम स्टार्ट करते हैं तो पहले लेवल के ऊपर वो गेम आपको हर स्टेप के ऊपर गाइड करती है, ठीक है। आपको बताएगी कि इस बटन पे क्लिक करने से ये होगा, इस बटन पे क्लिक करने से ये फंक्शनैलिटी परफॉर्म होगी, तो आपको हर स्टेप के ऊपर गाइड करती है। एंड जब आप कुछ लेवल्स क्रॉस कर लेते हैं, उसके बाद now you are familiar और now you can play the game. और उसके बाद मज़ीद भी वो आपके साथ इंटरेक्ट करती है, आपके साथ एंगेज करती है। जब आप कोई लेवल क्रॉस करते हैं तो वो इंडिकेशंस देती है, आप कोई अचीव करते हैं तो वो आपको अचीवमेंट से आगाह करती है। तो इस तरह की डिफरेंट चीज़ें हैं, ठीक है। तो दैट इज़ द एंगेजमेंट। और जैसा कि आप कोई एक ऐसी मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, जैसा कि आप सुबह सुबह जॉगिंग करते हैं, ठीक है, तो जॉगिंग के लिए आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं और जॉगिंग करने से पहले आप उस एप्लीकेशन को ऑन कर लेते हैं, तो वो आपका जो डिस्टेंस है उसको भी कैलकुलेट करती है, ठीक है, आपने कितने किलोमीटर्स ट्रैवल किया, आपने कितनी कैलोरीज बर्न की और इस तरह की डिफरेंट चीज़ें। सो ये जो वेबसाइट, ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है दैट इज़ वेरी इंगेजिंग, ठीक है, and it's fun to use. तो इस तरह की डिफरेंट चीज़ें हम कोशिश करते हैं कि अपनी एप्लीकेशंस के अंदर, वेबसाइट्स के अंदर इंक्लूड करें कि वो यूज़र के साथ बात करें, यूज़र को हर स्टेप के ऊपर गाइड करें, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इंजॉय करे यूज़र उस एप्लीकेशन को यूज़ करके और वो एंगेज्ड रहे उस एप्लीकेशन के साथ, उस वेबसाइट के साथ। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जब भी हम कोई डिजिटल डिजिटल प्रोडक्ट डिज़ाइन करने जाते हैं। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जी, इनको शेयर करना भी बहुत ज़रूरी है ताकि यू गेट टू नो कि यूएक्स की क्या इंपॉर्टेंस है। एक हमारे पास फॉरेस्टर रिसर्च है 2012 में उन्होंने स्टेट किया कि 93% of executives say that improving UX is a top strategic priority. तो अगर 2012 में 93% prefer UX as a top strategic priority, तो 2020 में आप समझ सकते हैं कि अब एग्जीक्यूटिव्स नहीं बल्कि every single person know the importance of UX, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक और स्टेटमेंट है जैकब नेल्सन की 2008 के अंदर कि 83% increase in key performance indicators using UX practices. तो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स क्या है, जैसा कि आपके पास कोई क्लाइंट आता है और उसका कोई भी बिजनेस है तो उस बिज़नेस का वो एक साल का गोल सेट कर लेता है कि हमने इस साल 20% अपनी सेल्स इंक्रीज़ करनी है। तो ये एक्चुअली एक गोल है, तो हर महीने के एंड पे उसकी क्या परफॉर्मेंस है, that is the key performance indicators, ठीक है, वो इंडिकेट कर रहा है। तो ये परफॉर्मेंस बेहतर की जा सकती है अगर आप अपनी इंडस्ट्री के अंदर अपनी प्रोडक्ट्स के लिए अपनी प्रैक्टिसेस वहाँ पे यूएक्स को प्रैक्टिस करते हैं। इसके बाद अडोबी रिसर्च है जी, 38% of people will stop engaging with the website if the content layout is unattractive, right जी। तो अनअट्रैक्टिव के अंदर ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जो अभी हम डिस्कस करके आ चुके हैं। वो कितनी वैल्यूएबल है, यूज़फुल इंफॉर्मेशन कितनी यूज़फुल है, उसको यूज़ करना कितना आसान है, उसको अडॉप्ट करना कितना आसान है और वो कितना ज़्यादा एंगेज करती है यूज़र के साथ। सो ये सारा कुछ अट्रैक्टिवनेस के अंदर ही आ जाता है।
इसके बाद the UX activities can reduce development inefficiencies. तो जितना हम यूएक्स प्रैक्टिसेस अप्लाई करेंगे अपने पूरे प्रोसेस के दौरान तो डेवलपमेंट में उतनी ही ज़्यादा एफिशिएंसी दिखाई जा सकती है। इसके बाद companies who focus on UX performs better financially, क्योंकि हम ऑलरेडी देख चुके हैं पिछले लेसन के अंदर कि यूएक्स का ताल्लुक सिर्फ़ और सिर्फ ui design से नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी के साथ और बिज़नेस के साथ भी है। तो इसका मतलब है कि यूएक्स परफॉर्म्स बेटर फाइनेंशियली अगर हम इस पर फोकस करें तो। So this were all about the different facts about UX, और ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपके एक्सपीरियंस को बेहतर बना सकती हैं किसी वेबसाइट के लिए, मोबाइल एप्लीकेशन के लिए। तो ये कुछ आइडियाज़ थे यूएक्स से related. See you in the next lesson. Thank you so much.